लोकायुक्त पुलिस के हते चड़े ये पटवारी महाशेर रिशुवत ले रहे थे इन्होंने एक किसान से जमीन की पावती बनाने के लिए रिशुवत का सौदा किया था मांग रहे थे 50,000 लेकिन रिशुवत का रेट तैख हुआ था 35,000 रुपए हाला कि इसकी सूचना परियादी आनंद यादव ने लोकायुक्त सिकर दी थी जैसे ही पटवारी राथिश्याम चौरस्या ने रिशुवत की रकम ली लोकायुक्त पुलिस ने उसे धर्दबोचा सरॉ परियाथ इसे इक इस दीटा रखर दियादी थे यक पठवारी ने ए बार तो खीद गहते थे 500,000 रुपभए ली से हमसे काम कुछ नहीं करे और अभी दो दिन हुए थी सब्सक्राइब करें तो 50,000 हम तुहार पास तो ब्योस्ता नहीं बोले सर उन्हें 35,000 में डन हुए और आज 35,000 उनको दिया कमें दरसल परियादी आनंद यादव ने पटवारी की शिकायद जबलपूर की लोकायुक टीम से कर दी थी जिसके बाद लोकायुक डियेस्पी दिलीब छारवडे के नेत्रत्व में लोकायुक की टीम पहुची और आरोपी पटवारी को धर दबोचा हमारे आवेदक है आनंद यादव ये चंदन गाव चिनवारा के निवासी है इनकी पतनी सिर्मती मंजू यादव के की पैत्रक जमीन ग्राम मालावडवारा में जिनका बटवारा सीमांकन और रेंट पिस्ति का बनाई जाना था इसके लिए इनोंना तैसिल कारेले में आव आज हमने इनको 35 रुपए की रिश्वत लेते हुए पकड़ा है कारवई जारी है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश में लगातार लोकायुक्त की टीम ऐसे रिश्वत खोरों के खिलाफ अभियान चला रही है और लगातार ऐसे घूस खोर अफसरों को पकड़ रही है ताक प्रिश्टाचार पर नकेल कसी जा सके चुनवाडा से पवन शनमा के रिपोच एमपी तक